हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Guldasta में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं churlai कैसे बनाएं ये बताने जा रही हूँ। तो आइए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें choora लेना है। ये choora हमारा आधा किलो है। choora हमें churlai के लिए थोड़ा मोटा लेना है, बहुत ज़्यादा पतला choora हमें churlai बनाने के लिए नहीं लेना है। और अब हमें चाहिए gud. ये मैं 250 ग्राम gud ली हूँ। ये पाक वाला gud है, इसे आप चिक्की gud या फिर लड्डू बनाने वाला gud कह करके ले सकते हैं बाज़ार से, ये कहीं भी आसानी से मिल जाता है। यहाँ आप देख रहे हैं कि हमें जो gud मिला है वो हल्का सा पीला है, लेकिन कहीं-कहीं बाज़ार में काफ़ी डार्क ब्राउन का कलर का भी रहता है, लेकिन ये सभी एक ही gud है। बस हमें बाज़ार से चिक्की का gud या लड्डू बनाने वाला gud कह करके लेना है। और हमें अब अदरक लेना है। अदरक की क्वांटिटी आप कितने चूरे का churlai बना रहे हैं उस हिसाब से रखें। हमारा एक इंच का अदरक का टुकड़ा है, क्योंकि मैं आधा किलो चूरे का भी churlai बना रही हूँ। तो इसे मैं छीलकर धो लूँगी और इसे हमें घिस लेना है। इसे बिल्कुल ही बारीक हमें घिस लेना है। ये देखिए हमारा अदरक अब घिस चुका है। तो यहाँ पर हमें choora भूनने के लिए कढ़ाई गर्म कर लेना है। तो गैस मैं यहाँ ऑन कर ली हूँ और जब हमारा कढ़ाई गर्म हो जाएगा तो इसमें ड्राई ही हमें choora को भूनना है। choora भूनने के लिए हमें किसी भी घी या तेल का प्रयोग नहीं करना है। हमें सिर्फ सूखा ही choora लगातार तेज आंचों पर चलाते हुए भूनना है। इसको हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका हल, रंग हल्का सा सुनहरा हो जाता है, तो तब तक इसे हमें भूनना है। ये बिल्कुल भूनने के बाद बिल्कुल कुरकुरा हो जाना चाहिए। तो देखिए अब ये इसका कलर बिल्कुल हल्का सा ब्राउन हो गया है और ये हो चुका है हमारा। तो अब मैं यहाँ गैस ऑफ कर ली हूँ और choora को हमें निकाल लेना है। बाकी चूरे को भी आपको इसी तरह से हल्का सा ब्राउन ही भून लेना है और इसके बाद इसे हल्का हमें ठंडा कर लेना है। ये देखिए आपको कलर दिख पता चल रहा होगा, हल्का सा ही हमें गोल्डन करना है। और इसी तरह से हमें हमारा सारा choora भून लेना है। ये हमारा सारा choora भून चुका है। तो अब अब मैं यहाँ पाक बनाने के लिए इसका churlai का जो हमें पाक बनाना है उसके लिए हमें गैस ऑन कर लेना है।
अब हमें चुरलाई बनाने के लिए गुड़ का पाक तैयार करना है। तो गैस मैं ऑन कर ली हूँ और इसमें अब 250 ml पानी डाल ली हूँ, क्योंकि हमारा गुड़ 250 ग्राम है। इसे अब तेज़ आंच पर बीच-बीच में चलाते हुए गुड़ को हमें पिघला लेना है और आंच हमें तेज़ ही रखना है, आंच हमें कम नहीं करना है। और इसको चलाते हुए हमें पाँच से सात मिनट तक चलाने के बाद तेज़ आंच पर ये अपने आप पिघल करके और हमारा पाक बनने बनने लगता है। तो इसी तरह से हमें बीच-बीच में इसे चलाते रहना है। ये देखिए हमारा गुड़ लगभग अब बिल्कुल ही पिघल चुका है और यहाँ पर हमें अब इसमें हमने जो अदरक घिस कर रखा था वो अदरक हमें अब यहाँ इसमें डाल देना है हमें, और बीच-बीच इसी तरह से हमें इसे चलाते रहना है। ये देखिए अब हमारा पाक लगभग होना शुरू हो गया है और इसको इसी तरह से अब हमें लगातार चलाते रहना है इसको इसी तरह से। और अब हमारा पाक हमें बना या नहीं ये देखने के लिए हम एक छोटे से कटोरी में पानी रखेंगे, उसमें एक या दो ड्रॉप पाक का डालेंगे और फिर हम चेक करेंगे कि हुआ या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने गुड़ का पाक उसमें डाला वो बिल्कुल बिल्कुल ही पानी में मिक्स हो गया, यानी वो अभी नहीं हुआ है। तो अब फिर से मैं दोबारा चेक करूँगी, ये अभी भी नहीं हुआ है। तो इसी तरह से आपको भी बार-बार बीच में चेक करना है एक छोटे से कटोरी में पानी डाल करके। ये देखिए अब धीरे-धीरे आपको दिख भी रहा होगा कि ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है और अलग सा इसमें एक झाग सा बनने लगा है। और जब ये पाक होने लगता है तो काफ़ी इसमें से खुशबू आने लगती है। अब मैं यहाँ एक ड्रॉप फिर से पानी में डालकर चेक करती हूँ। ये देखिए अब ये जम चुका है पाक, यानी कि ये हो चुका है। जब हाथ से छुएंगे आप तो इसको बिल्कुल चिपटा हो जाएगा, लेकिन वो उसमें घुलता नहीं है। तो ये हमारा पाक हो चुका है। मैं आपको फिर से एक ड्रॉप यहाँ डाल के दिखलाती हूँ। ये देखिए लगभग ये हमारा पा, पाक अब हो चुका है। तो यहाँ पर हमें गैस ऑफ कर लेना है और इसकी बहुत अच्छी सी खुशबू भी आने लगती है, तो इससे भी हम समझ जाते हैं कि ये हो चुका है। तो गैस मैं यहाँ ऑफ कर ली हूँ और अब इसमें हमें choora डाल लेना है और हल धीरे धीरे से सभी को अच्छी तरह से पलटते हुए इसे हमें मिक्स कर लेना है। और अभी मैं कढ़ाई को गैस से नीचे नहीं उतारूंगी, क्योंकि हल्का सा जो बर्नर गर्म रहता है तो उससे इसको गर्मी मिलती रहेगी, जिससे गुड़ हमारा गर्म रहेगा और पिघला हुआ ही रहेगा और इससे अच्छी तरह से choora में मिक्स हो जाएगा। अगर ठंडा हो जाएगा अभी ये पाक तो choora में अच्छे से मिक्स नहीं होगा। तो इसीलिए यहाँ पर गैस से अभी उतारना नहीं है हमें, बस हमें फ्लेम उसका बंद कर लेना है, गैस को ऑफ कर लेना है, लेकिन चूल्हा के ऊपर ही हमें रखना है कढ़ाई को। और इसी तरह से सभी को अच्छे से पलटते हुए हमें मिक्स कर लेना है। अब आप देख रहे हैं कि हमारा लगभग ये मिक्स हो चुका है। अच्छी तरह से पूरे चूरे को हमें मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे इसे अब हमारा मिक्स हो चुका है, तो इसे मैं अभी लगभग 10 मिनट के लिए इसी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी, क्योंकि ये गर्म में हमारा चुरलाई नहीं बनेगा। अगर हम गर्म में इसको बनाने की कोशिश भी करेंगे तो ये पूरी तरह से ऐसा बिखर जाता है, ये बनता लड्डू नहीं बन पाता है इसका। तो इसीलिए इसे अच्छे से हमें हल्का सा इसे हमें ठंडा करना होता है। तो अभी लगभग इसको हमें 10 मिनट छोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं इसे अब मिक्स करके 10 मिनट के लिए यहाँ छोड़ दूँगी और उसके बाद मैं इसका लड्डू बनाऊँगी। ये देखिए हल अब ये 10 मिनट हो चुका है। तो हल्का सा मैं हाथों में पानी लगा करके इसे बनाती हूँ, लेकिन ये अभी पूरी तरह से ठंडा हुआ नहीं है। तो मैं आपको दिखलाती हूँ कि अगर ये थोड़ा सा भी गर्म रहेगा तो किस तरह से ये जैसे ही आप लड्डू बनाकर इसका रखेंगे तो वो अब ऐसा बिखरने लगता है। तो ये एक छोटा सा चुरलाई मैं यहाँ बनाई हूँ, जिसे बनाकर मैं आपको दिखलाती हूँ कि किस तरह से ये बिखर जाता है। ये पूरी तरह से ऐसा सख्त गोला चुरलाई जो बनना चाहिए वो ऐसा नहीं होगा। आप देख रहे हैं कि हल्का हल्का सा जैसे इसमें क्रैक सा आने लगा है और वो पूरी तरह से ऐसे खुलने लगा है हमारा। तो ये हल्का सा भी गर्म रहेगा तो ऐसा ही हो चुरलाई होगा, इसीलिए इसे थोड़ा ठंडा करना रहता है। अब देखिए हल्का ठंडा हो गया है, तो उसी को मैं जैसे ही हल्के हाथों से प्रेस करके बनाई तो वो बिल्कुल गोल बन चुका है, यानी कि ये टेम्परेचर सही है इसको बनाने के लिए। तो अब हमारा अब हल्के हल्के हाथों हाथों में मैं पानी लगा करके ये सारे चुरलाई मैं बना लूँगी। यहाँ पर आपको हाथों में सिर्फ पानी ही लगाना है, तो कोई तेल वगैरह यहाँ पे यूज़ हमें नहीं करना है। तो इसी तरह से छोटा बड़ा साइज आप अपने अंदाज से रखें, जो भी साइज आप रखना चाहते हैं। और इस तरह से दोनों हाथों से इसको दबाते हुए आप सभी लड्डू बना, सब सारा चुरलाई आप इसका बना लें। और इस तरह से अब दे, देखिए अब हमारा जैसे ही ठंडा हो गया है मिक्स, तो ये अपने आप आप बना करके रखते जाएं, बिल्कुल नहीं ये टूटेगा।
अगर चुरलाई बनाते हुए कढ़ाई ठंडा हो जाने के बाद आपका भी choora मिक्स इस तरह से अगर कढ़ाई में चिपक जाता है तो फिर आप तुरंत उसे गैस ऑन कर लें और उसको हल्का सा कढ़ाई को आप गर्म होने दें। गैस को तेज़ ही रखें और जैसे ही ये कढ़ाई गर्म होगा तो फिर वो सारा गुड़ जो है वो पिघलने लगेगा और अंदर से आपका मिक्स जो है फिर से वो कढ़ाई को छोड़ने लगेगा। देखिए इसी तरह से सभी को फिर आप कर हल्के से निकाल ले सभी को, मिक्स को। और जैसे जैसे ये गुड़ पिघलता जाएगा, कढ़ाई गर्म होगा, गुड़ गुड़ पिघलता जाएगा तो ये सारा मिक्स फिर से इकट्ठा हो जाएगा। और जैसे ही ये मिक्स सारा इकट्ठा हो जाता है, आपको कढ़ाई छोड़ने लगता है गुड़ पूरा, तो इसको सभी को इकट्ठा करके मिक्स कर लें इसी तरह से। और यहीं पे आपको गैस को ऑफ कर लेना है। इसको अब हमें गैस को ऑन नहीं रखना है, नहीं तो ये मिक्स जल जाएगा। और गुड़ काफ़ी पहले से हमारा पाक बना हुआ है तो गुड़ यहाँ पे जलने लगेगा। तो इसीलिए जैसे ही ये पिघल करके इकट्ठा होने लगे हमारा चूरे का मिक्स, तो तुरंत यहाँ पर हमें गैस को ऑफ कर लेना है। और फिर से इसे हल्के से हाथों में पानी लगाते हुए इसका लड्डू बना लेना है। तो ये देखिए हमारा लड्डू बनके तैयार हो चुका है। तो अब मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स कि आपको ये अच्छा लगा होगा वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे लगा तो इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो इसी तरह से आप जाड़े के मौसम में इसे ज़रूर बनाएं और खाएं। ये काफ़ी सेहतमंद है जाड़े के मौसम में, गुड़ है इसमें तो आपको बॉडी को गर्मी भी मिलती है। तो ये जाड़े के मौसम में आप बनाएं और इसको आप आराम से पंद्रह बीस दिनों के लिए भी अगर एयर टाइट डब्बे में बंद रख करके रख लें तो ये ख़राब नहीं होता है। आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना करके रख सकते हैं और ये ख़राब नहीं होगा। आप आराम से इसे किसी भी एयर टाइट डब्बे में रख बंद करके रख दें। इसको आप इस तरह से सूखा भी खा सकते हैं, नहीं तो इसे दही के साथ भी आप खाइए, दही के साथ भी ये काफ़ी अच्छा लगता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आप भी इस तरह से बनाएं, खाएं और हमें भी कमेंट करके बताएं कि आपको ये कैसा लगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टेस्ट के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू.